दोस्तों, Laptop में अगर आपको टच पैड के माध्यम से किसी Windows को आपको Drag करना है तो इस काम को आप कैसे कर पाएंगे। दोस्तों, आपको पॉइंटर को यहाँ पे बीच में और ऊपर की तरफ यहाँ पे ले जाना है और यहाँ पे आपको दो बार क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इसको आपको Drag करना है। तो आप देख पा रहे हैं इस विंडो को हम इस तरह से दो बार डबल क्लिक करने के बाद इसको हम जिस भी पोजीशन पे चाहें वहाँ पे इसको Drag और ड्रॉप कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you, have a nice day.